बीई तथा एल का vikarn sambandh. दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको beryllium तथा aluminium का vikarn sambandh बताऊंगा। पिछले वीडियो में हमने लिथियम और मैग्नीशियम में vikarn sambandh को पढ़ा था और उसमें हमने ये देखा कि लिथियम छोटा आकार का होता है और लिथियम छोटा आकार का होने के कारण मैग्नीशियम से समानता प्रदर्शित करता है। लेकिन इस वीडियो के अंदर हम beryllium और aluminium में vikarn sambandh के बारे में हम देखेंगे कि जो beryllium होता है वो किस प्रकार aluminium से समानता प्रदर्शित करता है। देखिए, बेरियम और aluminium, beryllium और aluminium, इनकी आयनिक त्रिज्याएं समान नहीं होती हैं। जैसे हमने उसमें देखा था लिथियम और मैग्नीशियम में, उनमें दोनों की आयनिक, आयनिक जो त्रिज्याएं थी वो समान थी, लेकिन यहाँ पर beryllium और aluminium में जो आयनिक त्रिज्याएं हैं वो समान नहीं है, परंतु इनके जो क्षेत्रफल आवेश हैं, मन-, मतलब इनके ऊपर जो आवेश हैं वो लगभग बराबर होते हैं, जिसके कारण इन दोनों में समानता पाई जाती है। इसमें जो पहली जो समानता है वो ये है कि beryllium तथा aluminium दोनों ही, beryllium तथा aluminium के आयनन विभव समान होने के कारण इनकी ध्रुवण क्षमता लगभग बराबर होती है, जिसके कारण ये दोनों ही मुख्य रूप से सहसंयोजी यौगिक बनाते हैं और इन सहसंयोजी यौगिकों के गलनांक और क्वथनांक दोनों ही क्या होते हैं, कम होते हैं। इनकी जो विलेयता है कार्बनिक विलायकों के अंदर ज़्यादा होती है और अकार्बनिक विलायकों के अंदर कम होती है। तो ये पहली समानता थी इसमें। दूसरी जो समानता है वो क्या है, देखिए इनकी अधिक ध्रुवण क्षमता के कारण दोनों जो सं-, दोनों जो तत्व हैं वो संकुल यौगिकों का निर्माण करते हैं। जैसे beryllium जो संकुल बनाएगा वो जल के साथ B E H two O four two plus, ये beryllium संकुल बनाएगा और aluminium जो संकुल बनाएगा वो ये है A L H two O six three plus, ये सिक्स है, ये संकुल aluminium बनाएगा। तो इस प्रकार दोनों ही जो तत्व हैं संकुल यौगिक बनाते हैं। तो ये इसमें दूसरी समानता थी। तीसरी समानता ये है कि beryllium व aluminium दोनों के लवणों के विलयन अम्लीय होते हैं। यह है B E टू प्लस तथा ए एल प्लस थ्री आयनों की अत्यधिक ध्रुवणशीलता के कारण जो एक जल अणु को ध्रुवित करके OH माइनस के साथ सहसंयोजी बंध बना लेते हैं तथा H प्लस को स्वतंत्र कर देते हैं। जैसे उदाहरण देखें इसका, H two O B E H two O three, हमने ये संकुल देखा था और इस संकुल में यहाँ पर एच टू ओ फोर था जिसमें एक एक जल के अणु को हमने इधर ले लिया। अब इसमें क्या होगा, देखिए ये जो H प्लस है ये बाहर रह जाएगा और बाकी OH के साथ जो beryllium है वो जुड़ जाएगा और बाकी ऐसे कैसे ही जो जल का अणु है वो इस प्रकार रहेगा प्लस। इसी प्रकार जो दूसरा जो है वो भी इसी प्रकार से संकुल का निर्माण करेगा। aluminium भी इसी प्रकार से संकुल का निर्माण करेगा। उसमें जो यहाँ पर एच टू ओ है सिक्स लिया था हमने, तो यहाँ पर फाइव रह जाएगा, जो थ्री है इसके स्थान पर यहाँ पर फाइव आ जाएगा और एक जल का अणु यहाँ जाएगा, तो H प्लस यहाँ रह जाएगा, OH यहाँ रह जाएगा, BE के स्थान पर ए aluminium आ जाएगा और यहाँ पर फाइव आ जाएगा और प्लस टू आ जाएगा यहाँ पर। तो इस प्रकार ही वो भी समानता प्रदर्शित करता है। अब देखिए दोस्तों, अगला जो इसमें जो समानता है वो क्या है। अगली समानता ये है कि beryllium और aluminium दोनों ही उभयधर्मी होने होने के कारण दोनों ही उभयधर्मी होते हैं और ये उभयधर्मी होने के कारण सोडियम हाइड्रोक्साइड से क्रिया करके बेरिलेट तथा एल्यूमिनेट बनाते हैं। जैसे Be plus two N A O H, इसके साथ ये क्रिया करके क्या बनाएंगे, N A two B E O two ये बनाएंगे, साथ ही हाइड्रोजन गैस बाहर निकल जाएगी। अब इसी प्रकार से aluminium भी इसी प्रकार से क्या बनाएगा, सोडियम एल्यूमिनेट, सोडियम एल्यूमिनेट बनाएगा। ये एन एस ओ एच से क्रिया करेगा और इसका कुछ जलीय विलयन हम लेते हैं तो एच टू ओ लगाएंगे, क्या बन जाएगा two N A A L O two और थ्री एच टू बाहर निकल जाएगी। ये गैस हाइड्रोजन गैस है वो बाहर निकल जाएगी। तो इस प्रकार beryllium और aluminium दोनों ही उभयधर्मी होने के कारण ये एन ओ एच के साथ क्रिया करके एल्यूमिनेट और बेरिलेट ये बनाते हैं। इसके बाद में पांचवी जो समानता है वो क्या है, देखो दोनों के ही beryllium और aluminium के ऑक्साइड भी उभयधर्मी के उभयधर्मी प्रकृति के होते हैं। ये अम्ल और क्षारक दोनों से क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। जैसे BeO plus two N A O H, ये क्षारक है। इस क्षारक से क्रिया करके beryllium का ऑक्साइड एक तो क्या बनाएगा, सोडियम बेरिमिनेट, बेरिलेट, सोडियम बेरिलेट, एक तो ये बनाएगा और साथ में ही जो जल का अणु है वो बनाएगा एच टू, ये टू आएगा यहाँ पर N A two B E O two, ये बन जाएगा। इसी प्रकार जो aluminium का जो ऑक्साइड है, aluminium ऑक्साइड है A L two O three, ये भी क्षारक के साथ क्रिया करके, एन ए ओ एच ये क्षारक है, इसे क्रिया करके क्या बनाएगा, two N A A L O two, ये तो लवण है और साथ में क्या बन जाएगा, जल का अणु, ये जल है। तो हमने देखा दोनों ही beryllium का ऑक्साइड भी और aluminium का ऑक्साइड दोनों ही क्षारक से क्रिया करके लवण और जल बनाते हैं। इसी प्रकार ये दोनों ही अगर अम्ल से क्रिया करवाएं, जैसे beryllium ऑक्साइड है इसकी अम्ल से क्रिया करवाएं एच सी एल से, तो भी ये लवण और जल देंगे, बी ए सी एल टू, ये तो लवण है और एच टू ओ है, ये है जल। इसी प्रकार aluminium का ऑक्साइड देखिए, aluminium का ऑक्साइड देखें A L two O three, ये aluminium ऑक्साइड है, ये एच सी एल से क्रिया करेगा तो भी ये क्या बनाएगा, लवण और जल, A L C L three plus H two O, इस प्रकार ये बनाता है। तो ये इसकी पांचवी विशेषता थी या पांचवी समानता थी, ये इसकी पांचवी समानता थी। छठवीं समानता क्या है, देखिए B E C L two की तरह है A L C L three भी क्या बनाता है, द्विलिक बनाता है, यानी द्विलक संरचना बनाता है या द्विलिक होता है। जैसे सी एल बी ई और ये सी एल, इसी प्रकार दूसरा जो बी ई है ये क्या करेगा, इसको इसके साथ उपसहसंयोजी बंध बना लेगा और ये जो सी एल है वो इसके साथ उपसहसंयोजी बंध बनाएगा, तो ये द्विलक होता है। इसी प्रकार जो A L C L three है ये भी द्विलिक होगा, जैसे ये ए एल है और इससे तीन क्लोरीन इस प्रकार ये जुड़े हुए हैं और दूसरा aluminium है उसे भी ये तीन क्या जुड़े हुए हैं, सी एल जुड़े हुए हैं इस प्रकार। तो ये aluminium इसके साथ उपसहसंयोजी और ये क्लोरीन इसके साथ उपसहसंयोजी बंध बनाएगा, तो इस प्रकार इसकी भी द्विलिक संरचना होती है। तो ये थी इसकी पांचवी, छठवीं समानता, ये थी इसकी छठवीं समानता। अब सातवीं है, दोनों के कार्बाइड जल से क्रिया करके मीथेन गैस देते हैं। देखिए कैसे, ये B E C, B E two C, ये beryllium का कार्बाइड है, ये जल से क्रिया करेगा एच टू ओ जल से क्रिया करेगा तो सी एच फोर बनाएगा और साथ में टू बी ई ओ ये बनाएगा। इसी प्रकार जो aluminium का जो कार्बाइड है वो ये है A L four C three, ये भी क्या करेगा, जल से क्रिया करेगा एच टू ओ, तो क्या बनाएगा C H four plus A L two O three ये बनाएगा। तो दोनों ही beryllium का कार्बाइड और aluminium का कार्बाइड दोनों ही जल से क्रिया करके सी एच फोर गैस बनाते हैं। तो इस प्रकार हमने देखा कि beryllium तथा aluminium का जो vikarn sambandh है वो इस प्रकार होता है और इन दोनों में समानता पाई जाती है। Thank you for watching.